हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज का टॉपिक है क्रिस्टलीय ठोस में चुंबकत्व के गुण। सभी प्रकार के चुंबकीय गुण यहाँ पर चर्चा करेंगे, जैसे प्रतिचुंबकीय, लौह चुंबकीय, अनुचुंबकीय, है ना, प्रतिलौह चुंबकीय और फेरी मैग्नेटिक। ठीक है, तो पांच प्रकार के यहाँ पर टाइप समझेंगे। बहुत ही सिंपल है प्यारे भाइयों, बस आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा और आसानी से आप सीख जाएंगे। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक देखा करें, लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही प्लेलिस्ट में पूरा वीडियो डला हुआ है, आप प्लेलिस्ट जरूर विजिट करें, वहां पर आपको सभी वीडियो अच्छे से मिल जाएंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं प्यारे भाइयों, क्या प्रतिचुंबकीय या अनुचुंबकीय। इसके लिए कुछ बेसिक चीज़ें आपको समझना जरूरी है प्यारे भाइयों। वो बेसिक चीज़ क्या है, जैसे आपको पता होगा कि कोई भी अणु या परमाणु से मिलकर बना हुआ कोई आपके पास पदार्थ या यौगिक है, उस अणु और परमाणु के में क्या होंगे भाई, इलेक्ट्रॉन होंगे। तो इलेक्ट्रॉन कैसे गति करते हैं, एक तो किसी भी नाभिक के चारों ओर कक्षा में, ठीक है, एक तो नाभिक के चारों ओर कक्षा में गति करते हैं, और दूसरा वो स्वयं में, वो स्वयं में, जैसे एक मान लीजिए इधर है ऊपर की ओर तो क्लॉकवाइज और नीचे की ओर तो एंटी क्लॉकवाइज। मतलब जब ऐसे गति कर रहे हैं भैया तो क्लॉकवाइज, लेकिन जब ऐसे मतलब उल्टा कर दें, ऐसे गति करने लग जाए तो एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो दो प्रकार से चक्रण होता है, एक क्लॉकवाइज एक एंटी क्लॉकवाइज। ये देखिए सीधा है यानी क्लॉकवाइज, उल्टा है तो एंटी क्लॉकवाइज। मतलब एक तो इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाता है, ठीक है, और दूसरा खुद पे भी चक्कर चक्रण होता है इसमें। ठीक है, तो प्यारे भाइयों इलेक्ट्रॉन के घूमने से, इलेक्ट्रॉन के गति से ही चुंबकत्व का गुण उत्पन्न होता है। कोई भी ठोस होगा उसमें इलेक्ट्रॉन जब गति करेंगे, है ना, अपने स्थान पर चक्रण करेंगे प्यारे भाइयों, यानी रोटेशन जब होता है उनमें, तभी चुंबकत्व का गुण उत्पन्न होता है। तो पहला कंडीशन तो यही आपको जानना जरूरी था कि किसी भी पदार्थ में चुंबकत्व का गुण किस कारण से उत्पन्न होता है, तो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉन के रोटेशन से। किसके कारण? इलेक्ट्रॉन के रोटेशन से, मतलब इलेक्ट्रॉनों के घूर्णन से। तो दो प्रकार से, जिस प्रकार से आपको पता होगा पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाता है और स्वयं पे भी एक बार दिन में घूम जाता है। जैसे मान के चलता हूं ये सूरज है, ठीक है, तो पृथ्वी जो है इसका भी चक्कर लगाएगा, ठीक है, और अपने अक्ष पर भी एक बार घूम जाता है दिन में, ठीक है, चौबीस घंटे में। ठीक है प्यारे भाइयों, इस प्रकार से हमारा इलेक्ट्रॉन जो है, जैसे इलेक्ट्रॉन है ये नाभिक के चारों ओर चक्कर लगा रहा है और साथ में स्वयं भी ये clockwise anti clock anti clockwise से यानी दक्षिणावर्त वामावर्त के रूप में इलेक्ट्रॉन भी चक्कर लगाता है। तो इन इलेक्ट्रॉनों के चक्रण के कारण ही चुंबकीय ठोस उत्पन्न होता है। अब आप लोगों ने आबाहु का सिद्धांत पढ़ा होगा। आबाहु का सिद्धांत क्या है प्यारे भाइयों, कि जो इलेक्ट्रॉन है पहले एक एक करके भरा जाता है, फिर दूसरे इलेक्ट्रॉन, मतलब बढ़ते हुए ऊर्जा स्तर जब तक पूरे ना हो जाए प्यारे भाइयों तब तक दूसरा इलेक्ट्रॉन नहीं भरा जाता। मतलब, मतलब पहले पहला इलेक्ट्रॉन सभी में भरते हैं, फिर दूसरा इलेक्ट्रॉन भरते हैं, ठीक है। अब देखिए इलेक्ट्रॉनों के चक्रण के आधार पर ही या इलेक्ट्रॉनों का भरा जाना ही चुंबकीय ठोस को या मान लीजिए चुंबकीय गुण को प्रदर्शित करेगा। चीजें समझने की कोशिश करेंगे, थोड़ा सा आप बेसिक से चर्चा करें। जैसे मैं मान के चलता हूं प्यारे भाइयों, आपके पास क्या है, कोई भी ले लो, नियान ले लो। नियान का परमाणु क्रमांक कितना होता है, दस होता है। इसका यदि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वन एस टू, ये तो हालांकि गैस है, मैं समझाने की बात कर रहा हूं यहाँ पे, समझने की कोशिश करेंगे आप। One S two, two S two, two P six, कितना हो गया, दो दो चार छः दस। अब यहाँ पर देखा जाए तो सभी में इलेक्ट्रॉन पूर्ण रूप से भरे हैं। ये इसमें दो इलेक्ट्रॉन, इसमें भी दो इलेक्ट्रॉन और इसमें तीन कक्षक हैं प्यारे भाइयों, ठीक है। तो एक पहले एक एक इलेक्ट्रॉन, फिर दो दो इलेक्ट्रॉन। तो ये हो गया भैया हुंड के आधार पर हमने इलेक्ट्रॉन भरा। इसमें इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज सभी में घूर्णन गति कर रहा है। लेकिन ध्यान दीजिएगा, जब इलेक्ट्रॉन पूर्ण रूप से भरे होंगे, जब इलेक्ट्रॉन पूर्ण रूप से भरे होंगे मतलब इलेक्ट्रॉन के गति करने का यहाँ पर चांसेस बहुत कम है, मतलब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ नहीं जा सकता ना तो यहाँ से यहाँ, मतलब इलेक्ट्रॉन गति नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि इसमें पूर्ण रूप से युग्मित हैं, अर्थात जब युग्मित हैं तो भैया इनका आघूर्ण कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। चुंबकीय आघूर्ण कैसे निकालते हैं तो उसका अलग से मैं वीडियो बना दूंगा, लेकिन जितना यदि क्लॉकवाइज है उतना ही एंटी क्लॉकवाइज है, तो फिर प्यारे भाइयों चुंबकीय आघूर्ण कितना हो जाता है, शून्य हो जाता है, मतलब एक दूसरे को निरस्त कर देते हैं। जितना घूर्णन इसका और इस, ए, उतना ही घूर्णन एंटी क्लॉकवाइज, मतलब एक दूसरे को निरस्त कर देते हैं। और जब चुंबकीय आघूर्ण शून्य हो जाता है तो वहां पर चुंबकत्व भी शून्य हो जाता है, मतलब उसमें चुंबकीय गुण नहीं पाया जाता है। और जिसमें चुंबकीय गुण नहीं पाया जाता प्यारे भाइयों उसी को कहते हैं प्रतिचुंबकीय ठोस। ऐसे ठोस पदार्थ जिनमें आकर्षित नहीं होते बल्कि प्यारे भाई चुंबकीय क्षेत्र पर यदि उसको रख दें तो प्रतिकर्षित होने लगते हैं, मतलब उसमें चुंबकत्व का गुण रहता ही नहीं है, तो उसे हम कहते हैं प्रतिचुंबकीय ठोस। इनमें सभी जो इलेक्ट्रॉन हैं वो युग्मित होते हैं, ठीक है। कहने का मतलब जो इनका कक्षक होता है पूर्ण रूप से युग्मित इलेक्ट्रॉन से रहता है, यानी जो कक्षक होते हैं उनमें पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉन युग्मित होते हैं, यानी भरे होते हैं, ठीक है। कहने का मतलब कि यदि कक्षक में युग्मित इलेक्ट्रॉन हो तब वो जो ठोस होगा या वो यौगिक होगा या वह पदार्थ जो होगा वो प्रतिचुंबकीय ठोस होगा। पहला चीजें क्लियर हो गया भैया।
अब दूसरा आता है अनुचुंबकीय ठोस। अनुचुंबकीय ठोस में यदि यहीं पे अयुग्मित होता, अभी सिर्फ मैं इसमें समझा रहा हूं प्यारे भाई, समझाने की कोशिश कर रहा हूं, हालांकि गैस में चुंबकत्व का गुण उत्पन्न होता नहीं है, मैं केवल एक एग्जाम्पल के तौर पर लेकर चला ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए, ठीक है। यदि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, कहीं ना कहीं एक दो कक्षक खाली रह जाते, उसमें एक एक इलेक्ट्रॉन होता। अयुग्मित का मतलब होता भैया जोड़ा ना होना चाहिए, उसमें अयुग्मित हो मतलब एक के साथ एक छूट होना चाहिए, वहां पे उपस्थित नहीं होना चाहिए। जैसे मैं यहाँ पर मान के चलता हूँ, एक छोटा सा कक्षक बनाता हूँ डी का, वन टू थ्री फोर, ठीक है, तो फाइव हो गया, one two three four five. इसमें एक इलेक्ट्रॉन भर दूं, इसमें इलेक्ट्रॉन, इसमें एक इलेक्ट्रॉन, इसमें एक, इसमें, फिर ऐसा कर दूं और ये हो गया, दो खाली रख दूं, तो इसमें क्या युग्मित है? नहीं है, अयुग्मित है। मतलब ऐसे कक्षक जिसमें क्या हो, इलेक्ट्रॉन क्या हो, अयुग्मित हो, तो अयुग्मित कक्षक कहलाता है। तो यहाँ पर दो कक्षक अयुग्मित हो गए, चीजें क्लियर। तो कोई भी ठोस है वो अणु परमाणु से मिलकर बना हुआ है, तो जिस जिस भी अणु से मिलकर बना होता है, यदि उसमें कक्षक में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है तब वो जो ठोस होगा वो अनुचुंबकीय ठोस कहलाएगा, ठीक है। दो चीज तो क्लियर हो गया कि मतलब यदि कक्षक पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉन से युग्मित है तो वो जो ठोस होगा प्रतिचुंबकीय ठोस है, लेकिन यदि पूर्ण रूप से अयुग्मित है, चाहे एक में एक खाली हो, चाहे दो खाली हो, चाहे तीन खाली हो, चाहे चार खाली हो, जरूरी नहीं कि भैया कि पांच खाली होंगे तभी, ऐसा नहीं है। जैसे डी में कितने ऑर्बिटल होते हैं, जैसे मैं कक्षक की बात करता हूँ, डी में होते हैं पांच, अभी मैंने आपको बताया कि डी में होते हैं पांच, तो जरूरी नहीं कि पांचों खाली होना चाहिए। जैसे डी हो गया आपका, इसमें कितने होते हैं, पांच होते हैं, तो जरूरी नहीं कि पांचों खाली हो, यानी पांचों में केवल एक एक ही इलेक्ट्रॉन हो, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है प्यारे भाइयों, ऐसा भी एक एक भी हो सकता है, है ना। मान लीजिए दो इसमें भरा हो, इसमें भरा हो, इसमें भरा हो, इसमें भरा हो, इसमें ना भरा हो, एक भी यदि अयुग्मित है तो वो अनुचुंबकीय ठोस के अंतर्गत आएगा, लेकिन यदि पूर्ण रूप से युग्मित हो गया फिर तो वो प्रतिचुंबकीय ठोस कहलाएगा। क्या कहलाएगा? प्रतिचुंबकीय ठोस। इतना क्लियर हो गया कि अनुचुंबकीय ठोस में क्या होगा प्यारे भाई, अनुचुंबकीय ठोस में कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉन अयुग्मित रहेंगे, लेकिन प्रतिचुंबकीय ठोस में युग्मित इलेक्ट्रॉन रहेगा, ठीक है, चीजें क्लियर। यानी प्रतिचुंबकीय ठोस में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होते और अनुचुंबकीय ठोस में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं। उसी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन के कारण प्यारे भाइयों अनुचुंबकीय ठोस होता है। मैं अभी केवल आपको टाइप समझा रहा हूं, यदि आप कहेंगे कि सर जैसे टी आई ओ टू है, इसको प्रूव करके भी आप बताओ कि किस प्रकार से आप इसे पहचानोगे, तो अभी मैं ऑब्जेक्टिव टाइप में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए मैं यहाँ पर मान लीजिए तीन तीन एग्जाम्पल लिख दिया हूँ ताकि आप लोग एक एक एग्जाम्पल जो आते हैं पेपर में उनको एग्जाम्पल याद कर लें। बाकी आगे चलकर यदि आप निकालना चाहते हैं तो आपको एक होमवर्क देता हूं कि आप यदि ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहे हैं तो पीरियाडिक टेबल आपसे बखूबी से बनना चाहिए। पीरियाडिक टेबल पहले आप पूरा तरह से याद कर लो, ताकि टाइटेनियम का यदि परमाणु क्रमांक पूछा जाए, वेनेडियम का, Na का, Cl का, तो आपसे परमाणु क्रमांक याद होना चाहिए। परमाणु क्रमांक याद रहेगा प्यारे भाइयों, तभी आप इसको कर पाओगे। ओके, चीजें क्लियर, इतना समझ गए। चलिए अब लिखना क्या है वो यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रतिचुंबकीय पदार्थ हुए पदार्थ हैं जो चुंबकीय क्षेत्र में आकर्षित नहीं होते बल्कि चुंबकीय क्षेत्र से प्रतिकर्षित होकर बाहर निकलना चाहते हैं। और ये किस कारण होता है, तो इन पदार्थों में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होते, यानी पूर्ण रूप से कक्षक भरे होते हैं, उनमें युग्मित इलेक्ट्रॉन होता है। दूसरे शब्दों में इसमें सभी इलेक्ट्रॉन होते हैं, मतलब जो भी कक्षक होता है उसमें पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉन भरा रहता है। तो बेसिक के साथ मैंने समझाया तो आशा और उम्मीद है कि समझ में आओगे। जैसे डी में पांच कक्षक होते हैं, पांच कक्षक में प्यारे भाइयों पांच दूनी दस इलेक्ट्रॉन पूर्ण रूप से भरा हुआ है, तो फिर वह प्रतिचुंबकीय होगा, अनुचुंबकीय नहीं हो सकता। वहीं इसके अपोजिट यदि एक भी कक्षक अयुग्मित है तो वो फिर अनुचुंबकीय ठोस कहलाएगा। चीजें क्लियर प्यारे भाइयों, पांच प्रकार के ठोस पढ़ना है अभी, ये दूसरा है अनुचुंबकीय ठोस अब पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। अणु या आयन से युक्त यौगिक जिनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं, मैंने आपको पहले ही बताया, वे चुंबकीय क्षेत्र द्वारा आकर्षित होते हैं, इन्हें चुंबकीय ठोस कहा जाता है। इस प्रकार के पदार्थों की अनुचुंबकीयता या चुंबकीय क्षेत्र हटा लेने पर भी समाप्त हो जाती है। कहने का मतलब कि जैसे मान के लिए मान के चलते हैं प्यारे भाइयों कि यहां पर एस में मान लीजिए एस एस है, जो भी है ये पी है, ठीक है, वन एस है, टू एस है, टू पी है, ठीक है। यहाँ पे मैं मान के चलता हूँ ये वन एस में भरा हुआ है, ये टू एस में भरा हुआ है, टू पी में भरा हुआ है। तो अब देख सकते हैं ये युग्मित है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन पी में दो कक्षक क्या है, अयुग्मित है, मतलब इसमें दो इलेक्ट्रॉन और होता तो ये युग्मित हो जाता। तो जैसे मान के चलते हैं कोई भी पदार्थ है वो अणु परमाणु से मिलकर बना हुआ, उस परमाणु का जो कक्षक है यदि वो एक भी इलेक्ट्रॉन से अयुग्मित है तो उसमें प्यारे भाई अनुचुंबकीय ठोस पाया जाएगा। चीजें क्लियर? कहने का मतलब देखो, प्रतिचुंबकीय मतलब प्रतिकर्षण, यानी चुंबकीय क्षेत्र में उसे हम लाते हैं तो प्रतिकर्षित होता है। अनुचुंबकीय मतलब आकर्षण, अनुचुंबकीय पदार्थ को जब हम उसके पास लाते हैं तो वो आकर्षित होता है। चीजें क्लियर, इतना समझ गए? अनुचुंबकीय पदार्थ को हम चुंबक चुंबक के पास लाएंगे तो वो चुंबक से आकर्षित होगा, क्योंकि उसमें चुंबकत्व का गुण उत्पन्न हो जाता है। लेकिन उसे चुंबकीय क्षेत्र से हटा दें तो उसमें चुंबकत्व का गुण समाप्त हो जाता है। इसका कारण क्या होता है कि इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, ठीक है ना, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, जिस कारण से ये आकर्षित होता है। क्योंकि क्यों आकर्षित होता है बताइए भैया। अब आपके पास मान लीजिए पैसों की कमी है, तो आप धनिक व्यक्ति के पास आकर्षित होंगे कि नहीं? बिल्कुल होंगे। क्यों होंगे? क्योंकि हमें भैया कमी है। मान लो कोई व्यक्ति समोसा खाना चाहता है, पांच रुपए है, पांच रुपए और चाहिए, दस की समोसा मिल रही है, तो फिर क्या करो, किसी के पास पांच रुपए लेने जाओगे, लेकिन किसी व्यक्ति के पास ऑलरेडी दस रुपए है तो वो तो और दूर भागेगा कि भैया हमसे मत लेना, नहीं तो हम कहाँ जाएंगे। समझ पा रहे हैं? एक दो दोस्त की बात एग्जाम्पल में आप ले लो, दो दोस्तों की कहानी, एक दोस्त के पास ऑलरेडी भैया दस रुपए हैं और एक दोस्त के पास पांच रुपए है। तो पांच रुपए वाला क्या कहेगा, भैया पांच की कमी यार, प्लीज हमारे पास आओ, हमारे पास आओ, इसलिए वो भैया जाएगा। अनुचुंबकीय पदार्थ जाता है, अनुचुंबकीय पदार्थ जाता है किसी चुंबक के पास, क्योंकि हमको भी इलेक्ट्रॉन लेना है, इसलिए हम आपके पास आ रहे हैं, इसलिए उसके प्रति आकर्षण हो रहा है, वो आकर्षित हो जा रहा है। लेकिन वहीं पे प्रतिचुंबकीय ठोस क्या है, अरे भैया हमारे पास ऑलरेडी है, हम आकर भीख नहीं मांगना चाहते, हमारे पास पूर्ण रूप से है, हमको जाने दो, हमारे पास पूर्ण, इसलिए प्रतिकर्षित होता है, दूर भागता है। वैसे भी जिसके पास पैसे होते हैं भैया दूसरा कोई पास में ना आ जाए, नहीं तो हमें भी खर्चा करना पड़ जाएगा। चीजें समझ रहे हो ना, बेसिक से समझा करो, अपने आप में कंपेयर करा करो, पढ़ाई इतना कठिन नहीं होता, बस सिंपल तरीके से समझने की आवश्यकता होती है कि प्रतिचुंबकीय ठोस में क्या होता है प्यारे भाई। प्रतिचुंबकीय ठोस में दूर भागने की कोशिश करता है, मतलब उसके पास ऑलरेडी सभी इलेक्ट्रॉन भरे हुए हैं कक्षक में। लेकिन अनुचुंबकीय ठोस में क्या होता है कि उनके कक्षक में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं अयुग्मित होते हैं, उन्हें कुछ चाहिए होता है कि अरे भैया मुझे भी कुछ दे दो, है ना, उसे इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होती है, इसी कारण से चुंबकीय क्षेत्र में वो आकर्षित होता है। लेकिन उसे अलग करेंगे तो फिर वो क्या हो जाएगा, अकेला हो जाएगा, है ना, मतलब उसमें चुंबकत्व का गुण समाप्त हो जाता है। चीजें क्लियर, एग्जाम्पल यहाँ पर लिखा हुआ है, बेहतरीन ढंग से आप लोग लिख सकते हो प्यारे भाइयों। चलिए अब बात करते हैं लौह चुंबकीय या फेरीमैग्नेटिक ठोस, ठीक है, लौह चुंबकीय। अब चीजें यहां पर थोड़ा सा अच्छे से क्लियर करना है। देखो हमने आपको समझाया कि क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। जैसे यहां पर मैं एग्जांपल बताया कि आपके पास ये कितने खाने हैं, पांच खाने हैं। पांच खानों में से, पांच खानों में से भैया सभी के सभी पांच यहां पर क्लॉकवाइज हैं और यहां पर मैं कह दिया तीन एंटी क्लॉकवाइज, समझ रहे हैं, पांच क्लॉकवाइज हैं और तीन एंटी क्लॉकवाइज हैं। अब क्या है कि ये तीन जो हैं, जो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, ये चुंबकीयता को समाप्त कर रहे हैं एक दूसरे को, घूर्णन को, क्योंकि विपरीत हैं। लेकिन ये जो दो हैं यही तो मेन रूप से आकर्षित करेंगे, तो इसमें जो चुंबकत्व होगा किसके अपेक्षा कम होगा। यदि हम मान के चलते हैं कि आपके पास एक दूसरा परमाणु है और उस परमाणु में केवल क्लॉकवाइज इलेक्ट्रॉन है, एक एक इलेक्ट्रॉन भरे हुए हैं, केवल क्लॉकवाइज है, एक ही दिशा में है, एक ही प्रकार के दिशा में इलेक्ट्रॉन गति कर रहे हैं, तो प्यारे भाइयों आकर्षण ज्यादा कौन करेगा, कौन ज्यादा आकर्षित होगा किसमें, तो ये पांच के पांच यहां पर काम करेंगे, पांचों के पांचों इलेक्ट्रॉन कहेंगे भैया हम आने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसमें चुंबकत्व का मान ज्यादा होता है। तो लौह चुंबकीय पदार्थ और प्रति लौह चुंबकीय पदार्थ में केवल यही डिफरेंस है। लौह चुंबकीय पदार्थ और सॉरी लौह चुंबकीय पदार्थ और अभी आपने देखा अनुचुंबकीय पदार्थ में यही है। ये था अनुचुंबकीय। अनुचुंबकीय में क्या था, कुछ युग्मित भी थे, दो ही अयुग्मित था, तो फिर क्या होता था, दो ही भाग रहे भैया चुंबक के पीछे। लेकिन यहां पर सभी के सभी इलेक्ट्रॉन एक ही क्रम में गति कर रहे हैं और जैसे उसे चुंबकीय क्षेत्र में लाए तो चुंबकीय क्षेत्र से क्या हो जाते हैं, आकर्षित हो जाते हैं, उसमें चुंबकत्व का गुण उत्पन्न हो जाता है। लेकिन इनको यदि हम चुंबकीय क्षेत्र से हटा भी दें प्यारे भाइयों, तब पर भी इसमें चुंबकत्व का गुण रहता है, क्योंकि इसमें पांच इलेक्ट्रॉन का संग्रह, कहने का मतलब इसकी अपेक्षा इसमें सभी इलेक्ट्रॉन, जितने भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन एक ही दिशा में चक्रण कर रहे हैं, मतलब क्लॉकवाइज तो क्लॉकवाइज ही है। समझ पा रहे हैं कि ये पदार्थ बाह्य चुंबकीय क्षेत्र द्वारा आकर्षित होते हैं। यदि चुंबकीय क्षेत्र को हटा लिया जाता है तो चुंबकीय गुण विद्यमान रहता है। मैंने कहा ना कि लौह चुंबकीय में क्या होता है भैया, इसमें क्या होता है, सभी जो इलेक्ट्रॉन है एक ही दिशा में, एक ही अनुक्रम में अनुयोजित होते हैं, मतलब एक ही क्रम में होता है। इस कारण से इनका चुंबकीय आघूर्ण भी ज्यादा होता है, चुंबकीयता भी अधिक होता है। समझ रहे हैं, यदि छह इलेक्ट्रॉन है तो छह के छह युग्मित हैं और छह की दिशा एक ही क्रम में है। कुछ बात समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? अभी आपने अनुचुंबकीय देखा, प्रतिचुंबकीय में क्या देखा, सभी के सभी भरे हैं, कोई आवश्यकता नहीं, दूर भागो। अनुचुंबकीय में आपने क्या देखा, कुछ इलेक्ट्रॉन अयुग्मित हैं और उनका चक्रण भी विपरीत हो सकता है। लेकिन लौह चुंबकीय में क्या होगा प्यारे भाइयों, सभी इलेक्ट्रॉन एक ही क्रम में, चक्रण उनका समान होगा। समझ रहे हैं, जितने भी इलेक्ट्रॉन होंगे, इस कारण से ये चुंबकीय क्षेत्र में आकर्षित होते हैं, इसमें चुंबकत्व का गुण उत्पन्न होता है। लेकिन यदि हम चुंबकीय क्षेत्र हटा लें या उसे ही दूर ले जाएं, फिर भी उसमें चुंबकत्व का गुण बना रहेगा, फिर भी उसमें चुंबकत्व का गुण बना रहता है प्यारे भाइयों। और ऐसे चुंबक को हम कहते हैं लौह चुंबक। क्या? लौह चुंबक। एक बार फिर से, ये पदार्थ बाह्य चुंबकीय क्षेत्र द्वारा आकर्षित होते हैं। यदि चुंबकीय क्षेत्र को हटा लिया जाता है तो चुंबकीय गुण विद्यमान रहता है, अर्थात इसमें स्थायी चुंबकशीलता उत्पन्न होती है। चूंकि ये गुण लौह यौगिकों के अभिलाक्षणिक गुण है, अतः ये लौह चुंबकशीलता कहा जाता है, यानी इसे लौह चुंबकशीलता कहा जाता है। ठीक, आयरन है, निकल है, कोबाल्ट है, क्रोमियम ऑक्साइड है। एग्जाम्पल के तौर पर, एग्जाम्पल तो तैयारी करना पड़ेगा। अभी मैं इसमें यह नहीं समझाने वाला हूं प्यारे भाई कि किस प्रकार से। अभी आपको आज का होमवर्क है, यदि आप चाहेंगे कमेंट करेंगे तो मैं बना बता दूंगा। और हाँ भैया, आपको याद होना चाहिए, जैसे आयरन का मैं परमाणु क्रमांक पूछूं तो आपसे बनना चाहिए, इतना आपको तैयार होना चाहिए तभी आपसे बन पाएगा। ठीक है, आगे थोड़ा सा इसका डिटेल देख लेते हैं कि द्रव एवं गैसों द्वारा लौह चुंबकीयता प्रदर्शित नहीं की जाती, मतलब जो द्रव और गैस होते हैं उनमें लौह चुंबकत्व का गुण नहीं पाया जाता। इसके आगे हम चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय गुण का स्वतः एक दिशा में अनुयोजन इस प्रकार की चुंबकीयता का कारण है। मतलब जो इलेक्ट्रॉन होते हैं जब एक ही क्रम में गति कर रहे होते हैं, सबका एक ही यानी क्लॉकवाइज है तो क्लॉकवाइज, यदि एंटी क्लॉकवाइज है तो सबका एंटी क्लॉकवाइज होना चाहिए। एक ही दिशा पे जब इनका आघूर्ण होता है भैया तब ये कहलाता है लौह चुंबकीय। इस कारण से इसमें चुंबकत्व का गुण देर तक रहता है। इतना ही आपको तैयार करना, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं प्यारे भाई एंटी फेरोमैग्नेटिक ठोस यानी प्रतिलौह चुंबकीय। अब बात करेंगे प्रतिलौह चुंबकीय, ठीक है, एंटी फेरोमैग्नेटिक ठोस। देखिए एंटी फेरोमैग्नेटिक ठोस अलग है और फेरीमैग्नेटिक ठोस अलग है, थोड़ा सा नाम लंबा है, एंटी फेरोमैग्नेटिक ठोस और फेरीमैग्नेटिक ठोस।
एंटी फेरीमैग्नेटिक ठोस और भैया फेरोमैग्नेटिक ठोस में क्या डिफरेंस है, मतलब लौह चुंबकीय और प्रतिलौह चुंबकीय। लौह चुंबकीय में आपने क्या देखा था? लौह चुंबकीय में आपने देख, देखा था प्यारे भाई कि जो इलेक्ट्रॉन है एक ही दिशा में है और क्या है, अयुग्मित है। लेकिन प्रतिलोह में इस प्रकार के पदार्थों में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं, परंतु इनकी स्पिन की अनुयोजना, अनुयोजन इस प्रकार होती है कि नेट चुंबकीय गुण शून्य हो जाता है। इस प्रकार के गुणों को एंटी फेरोमैग्नेटिक गुण कहते हैं। मतलब जितना क्लॉकवाइज होगा उतना ही एंटी क्लॉकवाइज होगा एंटी फेरोमैग्नेटिक ठोस में। लौह चुंबकीय ठोस में जितना क्लॉकवाइज होगा प्यारे भाइयों उतना ही एंटी क्लॉकवाइज होगा, तो वो कहलाएगा प्रतिलौह चुंबकीय। लौह चुंबकीय में क्या पढ़ा था आपने, जितना भी होगा तो क्लॉकवाइज होगा और जितना होगा तो एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज होगा, ठीक है ना। मतलब जो होंगे तो क्लॉकवाइज ही होंगे और कुछ होंगे जो यदि है तो एंटी क्लॉकवाइज ही होंगे। मतलब यदि दक्षिणावर्त में तो दक्षिणावर्त सभी इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, यदि वामवर्त तो वामवर्त में ही होना चाहिए, ठीक है। अब बात कहोगे सर हमने तो प्रतिचुंबकीय में पढ़ा था कि भैया युग्मित, यहाँ युग्मित होने की बात ही नहीं कही जा रही है, युग्मित की बात नहीं की जा रही भैया, यहां पर बात की जा रही है किसकी, यहां पर क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज की। जैसे मैं बात करता हूं, यहां पे मान के चलता हूं प्यारे भाइयों, पांच खाने इसमें है तो एक एक इलेक्ट्रॉन यहां पर और दो इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज हैं, एक और इधर था उसका भी एंटी क्लॉकवाइज, तो एंटी क्लॉकवाइज कितने तीन, क्लॉकवाइज कितने तीन, यानी तीन ऊपर और तीन नीचे, यानी एक दूसरे का गुण शून्य हो गया। चीजें समझ गए प्यारे भाइयों। इसमें अयुग्मित है लेकिन चुंबकत्व का गुण इसी कारण से इसमें पाया जाता है, लेकिन तीन क्लॉकवाइज हैं, तीन एंटी क्लॉकवाइज, दोनों का समान मात्रा, जिसी कारण चुंबकीय गुण शून्य हो जाता है, इसलिए इसे हम प्रतिलौह चुंबकीय ठोस कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे M N O, M N two O three, F E three O O, F E two O three, F E O, C U O, N I O, तो ये सब आपको तैयार कर लेना एग्जाम्पल के तौर पर, ठीक है। यदि चक्रण के विपरीत अनुयोजन से चुंबकीय गुण हो जाता है, मतलब चुंबकीयता, चुंबकीयता का गुण पाया जाता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन युग्मित नहीं है, परंतु परिणामी आघूर्ण शून्य है। मतलब इलेक्ट्रॉन युग्मित नहीं, मैंने कहा ना भैया, यहाँ पर मैं, मैंने आपको समझाया कि इलेक्ट्रॉन युग्मित नहीं है, इसलिए थोड़ा बहुत चुंबकत्व का गुण पाया जाएगा, लेकिन कुछ एंटी क्लॉकवाइज है, कुछ क्लॉकवाइज है, जिस कारण से एक दूसरे को निरस्त करते हैं, चुंबकीय आघूर्ण शून्य कर देते हैं, ठीक है ना। इतना क्लियर हो गया। अब एक और बचा प्यारे भाइयों, फेरीमैग्नेटिक ठोस। बहुत सिंपल है, स्क्रीनशॉट ले लिया करें और बिल्कुल आप लोग स्क्रीनशॉट लेने के बाद बेहतरीन लिख लिया करो भैया, ठीक है। इसके नोट्स के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर।
फेरीमैग्नेटिक ठोस क्या है? इसमें देखो मैंने तीन चीजें कराया, तीन चीजें अभी समझते हैं बहुत सिंपल तरीके से। पहला तो हमने बोला भैया आपको कि ऐसे जिसमें क्रम एक ही दिशा पर हो, जितने भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हैं तो सभी एक ही दिशा पे हों, समझ रहे हैं ना चीजें क्लियर, कि सभी का अनुक्रम एक ही दिशा पे हो। मैं यहां पर आपको थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूं। जब सबका एक ही दिशा पे हो, जब सबका एक ही दिशा पर हो तो ये का, क्या कहलाया? लौह चुंबकीय। लौह चुंबकीय। सिर्फ टिप्स बता रहा हूं आपको। यदि प्यारे भाइयों कुछ ऊपर की ओर हैं, तीन ऊपर की ओर थे और तीन नीचे की ओर थे बराबर मात्रा में, तो ये कहलाया प्रतिलौह। प्रतिलौह क्या कहलाया? प्रतिलौह। समझ रहे हैं। अब बात करते हैं जितने ऊपर हैं उतने नीचे हैं, लेकिन कुछ ऐसा भी है, कुछ एक्स्ट्रा ऐसा भी है जिसका कोई जोड़ ही नहीं बन रहा, मतलब कुछ खाली भी है। हालांकि ये सभी अयुग्मित की बात कर रहा हूं, युग्मित नहीं है, मतलब उस ऑर्बिटल में यानी कक्षक में इलेक्ट्रॉन सभी अयुग्मित हैं, सभी अलग-अलग भरे हुए हैं, लेकिन क्लॉकवाइज की संख्या यहाँ पे तीन है और एंटी क्लॉकवाइज की संख्या दो है। इस कारण से चुंबकीय आघूर्ण शून्य नहीं होगा। समझ रहे हैं भैया कि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हैं लेकिन इस प्रकार से निर्देशित हैं, इस प्रकार से व्यवस्थित हैं कि कुछ क्लॉकवाइज हैं और कुछ एंटी क्लॉकवाइज हैं, लेकिन उनमें चुंबकीय आघूर्ण शून्य नहीं है, मतलब थोड़ा सा विषमता है, या तो एंटी क्लॉकवाइज की संख्या अधिक होगी या तो क्लॉकवाइज की संख्या अधिक होगी। इस कंडीशन में ये फेरोमैग्नेटिक ठोस कहलाएगा। चीजें क्लियर। फेरीमैग्नेटिक की बात करें ना, फेरीमैग्नेटिक, तो फेरीमैग्नेटिक उन ठोसों में पाया जाता है जिनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन इस प्रकार से निर्देशित होते हैं कि परिणामी आघूर्ण शून्य नहीं होता, अर्थात इलेक्ट्रॉन अपने को समांतर या व्यवस्थित करते हैं तथा असमान संख्या में होते हैं, मतलब समान संख्या में नहीं होते। इसके एग्जाम्पल यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, ये है आप F E three O four, ये आप एग्जाम्पल याद कर लो। चलो यहाँ पर आप देख सकते हो, जैसे आपने कहा clockwise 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 clock, कितने हैं? छह क्लॉकवाइज, चार क्लॉकवाइज है, लेकिन दो क्या है? एंटी क्लॉकवाइज। तो भैया दो को दो तो निरस्त कर देंगे लेकिन दो बच जाएंगे, इसलिए चुंबकीय आघूर्ण शून्य नहीं होगा। ठीक है, क्लियर प्यारे भाइयों, इतना कंप्लीट हो गया। तो आपने पांचों ठोस को पढ़ लिया, कौन कौन सा? प्रति लौह चुंबकीय, लौह चुंबकीय, अनुचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय और एक फेरीमैग्नेटिक ठोस। आशा और उम्मीद है कि सभी ठोस आप बारीकी समझ गए होंगे। एग्जाम्पल आप तैयार कर लेना जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछा जाता है। और प्यारे भाइयों, वीडियो पूरा देखने के लिए प्लीज चैनल पे जाकर के शिव कोचिंग क्लास सर्च करें, सब्सक्राइब करें, साथ में प्लेलिस्ट विजिट करें और हाँ, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, दोस्तों को जरूर बताएं ताकि आप लोगों का हम इसी प्रकार से हेल्प करते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में प्यारे भाइयों, जय हिंद, वंदे मातरम।